हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल विज्वाल आट हिस्ट्री माहियस फ्रेंड्स यह मॉक टेस्ट है 20 मॉक टेस्ट के क्वेशन्स होंगे जो कि मैं लास्ट में इसका अंसर की भी दे दूँगी मेरे लास्ट वीडियो में आप लोगों ने देखा मॉक टेस्ट मैंने बह इस बार जो मैं question papers लाई हूँ यह foreign के आर्टिस्टों का है Michael एंजिल रफैल संद्रे बतेचेली इन सब आर्टिस्टों से related काफी paintings है और काफी उसकी techniques है और मैं उसके जब answer दूँगी तो उसमें detail में भी बताती जाओंगी जब मैं last में answer देती हूं तो उसमें जितनी भी च questions में questions put up करके फिर थोड़ी देर बाद मैं उसका objective type answer दूँगी अभी सिर्फ मैं question पढ़ते जाओंगी और जब answer दूँगी तो मैं detail में उसको पूरा बताओंगी तो आप लोग मेरी वीडियो पूरी देखिएगा तभी आप लोग को benefit होगा ठीक है तो first question start करते हैं the birth of venice च जाओंगी next question number two, यह number one है बर two है ठीक है यहाँ पर गलती से one ही रह गया है Mars and Venus चेत्र किस ने चित्रत किया? Mars and Venus, Michael Angelo, Swantra Vitrucelli, Raphael आप इसको एक answer paper लेजे, pause करिए मेरे वीडियो को answer paper लेजे और उस पे A, B, C, D करके answer आप देते जाएए first का ये, second का भी ऐसे करके आप डालते हुए जाएए और last में जब मैं आपको answer बताऊंगी तब आप उसको reach it करिए कि आपके questions कितने सही हुए है next question third, palace and centuries, चित्र किस ने बनाया? ठीक है? चित्रत किया? Michael Angelo, Sandra, बत्ते चली, Raphael the adoration of magi, चित्र कहां इस्थित है? Italy, London, Florence जब मैं last में इसका answer दूँगी तो ये भी बताती हुए जाओंगी कि ये चित्र किस ने बनाया है? किस technique में बनाया है? कहां चित्रत इस्थित है? question number five, adoration of the magi, चित्र किस technique में बनाया है? ठीक है? देख लिजिए इसका water on paper, fresco, oil on paper and कोई नहीं फिलिपो लिपी किस यूग के कलाकार थे? ठीक है? early renuncia के B, Baroque के C, Dadawaad के D, अभिवेक्तिवाद के ये C, D गलत है आप C, D कर लिजएगा ठीक है? next question, appoeration of the virgin to St. Bernard किस की कृती है? Michael Angelo, Raphael, Leonardo Da Vinci, Filippo Lippi question number eight, Filippo Lippi की कृती, Madonna with Child किस माध्यम से बनी है? fresco on wall, gel run paper, oil on paper, कोई नहीं ठीक है? allegory of music, नामक चित्र फिलोपो लिपी ने कब बनाया था? fresco on wall, sorry, ये question कुछ wrong है allegory of music, नामक चित्र फिलिपो ने कब बनाया था? मैं आपको option देती हूँ इसमें ये question गलत है, allegory of music, नामक चित्र फिलिपो लिपी ने किस माध्यम से बनाया? ठीक है, fresco on wall, gel, रंग, पेपर पे, oil on panel last option आप D रखिये, tempera on panel ठीक है, tempera on panel मैंने इसमें writing में कुछ mistake कर दी है इसलिए आपको ये question थोड़ा सा पढ़ने में थोड़ा problem होगा allegory of music, नामक चित्र फिलिपो लिपी ने किस माध्यम में बनाई है? fresco on wall, gel, रंग on paper, oil on paper और D हो जाएगा, tempera on panel ठीक है, next question number 10 mystic wedding of saint chaterin virgin and martyr martyr, martyr, martyr है ये, ठीक है नामक चित्र फिलिपो लिपी ने किब बनाई थी? 1200 इस्वी में, 1300 इस्वी में, 1500 एक इस्वी में, इन्ने से कोई नहीं ठीक है, next question number 11 story della virgin, history of virgin, ये दो नाम से है इसका जो first नाम था, वो history of the virgin है और दूसरा है, story della virgin ठीक है, नामक चित्र फिलिपो लिपी ने कहां बनाया था? ये पुछा है, कहां पर रखा है या कहां पर बनाया है? ठीक है, तो France में, London में, cathedral, Spoleto में या Sun Cathedral में, ठीक है, question number 11 12, the coronation of virgin Mary in the heaven नामक चित्र किस ने बनाया है? A. फिलिपो ने, B. माइकेल अंजेलो ने D. जियो कॉमा दी, मोनोज ने, ब्रोती चेली ने 13, Lucrezia, Beauty, ये कौन थी? A. फिलिपो ने, फिलिपो ने, ब्रोती चेली की पत्नी थी ठीक है? Next, 14 number, Madonna and Child किसकी कृती है? फिलिपो ने, माइकेल अंजेलो की, राफैल की, या ब्रोती चेली की? 15, डोना तेलो का जन्म कब हुआ था? 13, 86 में, या 13, 90 में, या 13, 50 या 13, 60 ठीक है? Next question, 16 डोना तेलो के गुरु कौन थे? राफैल, माइकेल अंजेलो, घिबर्ती, कोई नहीं ठीक है? डेविड मूर्ती, नामक मूर्ती, डोना तेलो ने निर्मित किया था ठीक है? वो किस माध्य में बनी थी? डोना तेलो ने दो मूर्तीया निर्माड की थी, डेविड की ठीक है? तो पहली, ये पहले के बारे में पूछ रही हूँ एक मूर्ती थी उनकी वो किस माध्य में बनी थी? डेविड की मूर्ती दोना तेलो ने मार्बल में निर्मित की थी, वो कब बनाया था? ये क्वेशन मैं इसलिए दोनों लेके आई हूँ क्योंकि कन्फूजन ना हो कि ब्रोंज में थी और मार्बल में थी या किस मेडियम में थी तो आपको ये क्लियर होना चाहिए कि कभी आप्शन में वो आप्शन नहीं देता या दे देता है तो आप लोगों को ये क्लियर रहेगा और कब बनाई थी ये सब जब आंसर दूँगी सारे का मैं डिटेल दे दूँगी नैंटीन लेरेंजो गिवर्टी कहां के कलाकार थे फ्रैंस के इटली के अमेरिका के यूरोप के ट्वेंटी माइकल एंजेलो का जन्म कब हुआ था सन 1474 में सन 1460 हिस्वी में इटली में कब और कहां हुआ था तो सन 1474 फ्लोरेंस में सन 1460 इटली में सन 1450 लंदन में या सन 1500 अमेरिका में ठीक है यह हो गए क्वेशन आपने अगर आंसर कर लिया हो तो ठीक है नहीं तो पॉस करके मेरी वीडियो को स्टार्टिंग से फिर से देखिए और अब्जेक्टिव टाइप क्वेशन लगाईए और मैं अब जा रही हूँ आपको इसका अंसर की बताने ठीक है अंसर की जो मैं बताऊंगी काफी डिटेल में बताऊंगी तो मेरे वीडियो को ध्यान से सुनिएगा यह वर्थ अब विनस फर्स्ट कर्शन है वर्थ अब विनस चित्र किसने चित्रत किया था तो birth of winners चित्र जो था right answer is यहाँ पर D है बट C माल लो इसको C question answer हो गया A, B, C, D होता है गलती से यहाँ पर B हो गया है सान्दो बृत्तो चेली ने बनाया था इसमें इसका जो dimension था वो 1,72 मीटर 1.72 मीटर से 2.78 मीटर इसका dimension था और यह कहां पर रखी हुई है यह आपको पता होना चाहिए यूफिजी गैलरी फ्लोरेंस में रखी हुई जो के इटली में है ठीक है created कब create की गई थी यह 14.85 में और 14.86 मिन्स एक साल इनको लग गया था create करने में बढ़ था वीनस जिन्हों सांद्रो बत्रो चेली ने जो बनाया था उनको एक साल पूरा लग गया था 14.85 से 14.86 तक 14.85 तू 14.86 तक इन्होंने यह medium जो था इसका tempera on canvas था ठीक है subject इनका क्या था? वीनस था ठीक है? यह वीनस पे बनाया था इन्होंने ठीक है? subject इनका जो था वो वीनस पे था और जो period था सांद्रो बत्रो बत्रो चेली का वो था renanza Italian renanza ठीक है? Italian renanza में थे सांद्रो बत्रो बत्रो चेली God is Venus arriving at the shore offers birth when the when she had immersed from the sea fully grown ठीक है? तो इनका जो picture है वो इस तरीके से है कि वो वहाँ पे उनका birth हो रहा है ठीक है? जो Venus जो Goddess थी उनका birth होते वे दिखाये गया है जब समुद्र में फुल तरह से लहरें उठ रही थी बहुत तरीके से बढ़ गया था उस समय का चित्र है इसका चित्र भी मैं आपको दिखा सकती हूँ यह है इनका चित्र birth of Venus वीडियो थोड़ी लंबी होगी पर अप लोग को काफी समझ में आ जायेगा ठीक है? यह मैंने Wikipedia से देखा है आप भी देख सकते हैं इसको Wikipedia से सर्च कर सकते हैं यह temper on canvas है कितने मीटर की है? यूफीजी गैलरी में रखी हूँ यह Florence में है इनका डिटेल से जो वर्थ अव Venus का जो चेहरा है इसका इन्होंने डिटेल में भी यहाँ पर दिया हुआ है ठीक है? Face of Venus अगर आपको भी वीडियो अच्छी लग रही हो तो मैं ऐसे वीडियो और बनाती रहोंगी प्लीज कमेंट करिएगा ठीक है? सेकंड क्रेशन है कि Mars अडवीनस चित्रत किस ने चित्रत किया था? Mars अडवीनस चित्रत जो था वो भी सॉंद्रो ब्रतिचेली का था ठीक है? इसका राइट अंसर हो जाएगा संद्रो ब्रतिचेली ये कहां पर है? नेशनल गैलरी में रखी गई है ये कब बनी थी? 1483 आप नोट करते हुए जाएगे 1483 में ये बनी थी ठीक है? इट इस अ पैनल पेंटिंग आफ अफ अबाउट 1485 इट शोज दर रोमन गॉड वीनस Goddess of Love and Mars वीनस और मार्स का है इन्होंने मार्स और वीनस का इन्होंने लव का दिखाया है सब्जेक्ट क्या था इसका? जो विशह था वीनस और मार्स था पीरियर्ट था रेनेंसा और अर्ली रेनेंसा इसका भी मैं चित्र दिखाती हूँ आपको नेक्स्ट थर्ड नमबर कॉर्शन है पलास और सेंचर्स चित्र किस ने चित्रत किया था? ठीक है? ये भी संद्रो वर्टे चेली का है मैं ये दोनों पेंटिंग अभी आपको नहीं दिखा पा रही हूँ सेकेंड और थर्ड उसके बाद मैं सारी आपको दिखाऊंगी ठीक है? नेक्स्ट कॉर्शन देखते हैं कॉर्शन नमबर पॉर्थ पॉर्थ में क्या है? दा एडोरेशन आफ मागी चित्र कहां इस्थित है? इसका अंसर हो जाएगा एडोरेशन आफ मागी जो है वो यूफिजी फ्लोरेंस में स्थित है इसका मैं चित्र दिखाती है यह है फिलिप्दो KI संद्र व्रतिचेली की एडोरेशन आफ मागी यह मैंने लिया है फिलिपी लुपी की एडोरेशन आफ मागी यह है 1475 में 1476 में, यूफीजी फ्लोरेंस में है, व्रती चेली ने Adoration of Moggy 7 वर्जन में बनाया थे, ठीक है, इन्हों ने 7 वर्जन में इसको बनाया था, और ये Oil on Panel है, इसका जो टेक्निक है, वो Oil on Panel है, ठीक है, नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं, 5 नमबर क्वेशन है, Adoration of Moggy चित्र किस तक्रीके में बनी है, Adoration of Moggy फिलिपो लिपी ने Oil on Paper में बनाया था, ठीक है, नेक्स्ट क्वेशन नमबर 6, फिलिपो लिपी किस यूग के कलाकार माने जाते थे, फिलिपो लिपी जो थे, वो इटेलियन आर्टेस्ट थे और अर्ली रि सन 1457 में हुआ था, फ्लोरेंस में, 1457 और इनकी डेथ हुई थी 1504 में, 1504 में 18 अप्रेल, ठीक है, नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं, क्वेशन नमबर 7, एपोरीशन, एपोरीशन ऑफ दे वर्जिन टू सेंट बर्नार्ड, किसकी क्रिती है, माइकल एंजेलो की है, राफाइ लिनार्दो दा विंची की है, या फिलिपो लिपी की है, तो ये क्वेशन भी, फिलिपो लिपी का ही है, एपोरीशन ऑफ दे वर्जिन टू सेंट बर्नार्ड, ठीक है, आर्टिस्ट है फिलिपो लिपी, इसका जो समय था, ये 1485 में बनी थी, और 1486 में बनके तयार हुई इनको टू येर्स लग गया थे इस चित्र को बनाने में, और अन पैनल है ये चित्र भी, डैमेंशन है 210 सेंटीमेटर, 195 सेंटीमेटर, जो की इंच में होते हैं 83 इंच और 77 इंच, ये अभी बाडिया फ्लोरेंस में रखी हुई है, ये लिपी की बहुत ही प्रशंसा प्रश बना था, ठीक है, मैं आपको ये चित्र दिखा सकती हूँ, ये है अबरियेशन ऑफ दवर्जिन टू सेंट बर्नार्ड, ये है फिलिपो लिपी का चित्र, जो की रॉकी लैंड्सकेप पे बना है, ये बहुत ही प्रशंचनी ये चित्र माना जाता है इनका, इसका टाइम प फिलिपो लिपी की कृती मेडोना विदचायल किस माध्य में बनी है, जो मेडोना एनचायल थी, वो ओइल एंड पैनल थी, ओइल ऑन पैनल, ठीक है, इसका जो समय था, 14,50, 14,50 से 14,65, इतने साल लग के थे, इसको बनाने में, टेंपरा ओन पैनल है इसका मीडियम, यहाँ पे टेंपरा ओन पैनल दिया है, ठीक है, सैंटो, स्प्रीटो, फ्लोरंस में यह लोकेटेड है, ठीक है, और इटालियन रेनेंसा पेंटर थे फिलिप पॉली, ठीक है, नेक्स्ट कोशन देख, एलेग्री ओफ म्यूजिक, नामक् इसका राइट अंसर C है, और अन पैनल की जगे पे यह टेंपरा ओन पैनल होना चाहिए था, मैंने गलती से यहाँ पे और टाइप कर दिया, टेंपरा ओन पैनल, ठीक है, नेक्स्ट कोशन है, 10, मिस्टिक वेडिंग आफ सेंट, कैथेरिन, वर्जिन, एंड मार्टर, ठीक ह नेक्स्ट कोशन देखते हैं, 11, स्टोरी डेला वर्जिन, हिस्ट्री अफ वर्जिन नामक चित्र फिलिपो लिपी ने कहां बनाया था, फ्रांस, लंदन, कैथेरिल, इस्पोलेटो, सन कैथेरिल, तो ये कैथेरिल, इस्पोलेटो में बनाया था, इन्होंने, ये एक पैनल है, जो कैथेरिल में बना है, कैथेरिल, इस्पोलेटो, ठीक है, ये इसका जो टाइम था, वो 1469 था, जब फिलिपो लिपी के फादर की उस समय डेथ हो गई थी, उसी समय इन्होंने ये चित्र बनाया था, फिलिपो लिपी ने, ठीक है, इसमें जो कैथेरिल था, इसका और आरी चीज़े आपको डीटेल में दिखेंगी, ठीक है, तो, ऐन्निंसियेशन्स, ड्रमियेशन्स, ये सब इनके चित्र है, ठीक है, ये इनके फिलिपो लिपी के बहुत ही सुन्दर पैनल चित्रत है, ये जो कि आपको कैथेर्डल, इस पोलेटो में, मिल जाएंगी, मुझ तो आपको समझने में भी थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है तो आपको समझने में भी थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा होगा आप नोटाउन करती हुए जाएगा ठीक है next question देखते हैं question number 12 the coronation of virgin mary in the heaven नामक चेत्र किस ने बनाया था फिलिप्पो ने माइकाल एंजलो ने जियो कॉमदी माइनोज ने ब्रॉथी चेली ने तो इसके जो आर्टिस थे वो जियो कॉमदी माइनोज थे ठीक है इसका c right answer बजाएगा जियो कॉमदी माइनोज यह है इसका चित्र कोरोनेशन आफ दा वर्जिन मैरी इन हैवन ठीक है जियो कॉमदी माइनोज इसका जो टाइम था वो गोथिक पिरियड था ठीक है 1342 1350 में 1340 से 1350 में यह बनी थी ठीक है next question देखते है 13 में मैंने पूछा था लिक्रेजिया बूटी कौन थी यह थी फिलिपो की प्रेमिका इन्होंने फिलिपो ने इनको अपनी अपना मॉडल बनाया था और इन्होंने मॉडल मेडोना के रूप में इनको चित्रत किया था फिलिपो लिपी ने ठीक है यह एक इट मेडोना एन्चाइड फिलिपो की एक बहुत ही सुंदर चित्र है जो की लिक्रेजिया बूटी ने ही उसमें मॉडल बनके चित्रत करवाया था ठीक है इसका भी चित्रत दिखाती हूँ मैं यह है मोडना एन्चाइड की ठीक है Merdanine Child किसकी करती है फिलिपो लिपी की है ये तो answer होई गया था दोना टेलो का जन्म कब हुआ था दोना टेलो का जो जन्म था वो 1386 में हुआ था ठीक है इसका right answer A हो जाएगा 1386 इसवी में हुआ था next दोना टेलो के गुरू कौन थे दोना तेलो के जो गूरू थे वो घीवर्ती थे लोरेंजो घीवर्ती इनका पूरा नाम था घीवर्ती नेस्ट क्वेशन नमबर 17 डेविट की मूर्ती दोना तेलो ने निर्मत किया वो किस माध्य में बनी है तो देविद की मूर्थी दोना देलो ने बनाया था, एक ब्रोंज मादे में, इसको मैं आपको चितर दिखाती हूँ यह है इनका ब्रोंज में बना हुआ डेविड का चितर यह आप detail में इसको देख सकते हैं आप net पे भी इसको search कर सकते हैं यह पूरा bronze में बना था यह रहा इसका bronze का चित्र दोना टेलो ने दो देविट की मुर्ती बनाई एक marble में बनाई और एक bronze में बनाई थी ठीक है अब जो marble में बनाई थी उसका समय पूछ रहा है यहां पे डेविट ने जो डेविट नामक मूर्ती दोना टेलो ने जब marble में बनाई थी उसका समय क्या था वो कब बनी थी ठीक है तो इसका समय था 1408 1408 मिन्स राइट अंसर ए हो जाएगा आपका 1408 से 1409 बीच में हुआ था और इसकी जो हाइट थी 191 सेंटीमीटर थी हाइट भी पूछ लेता है कभी-कभी कि जो दोना टेलो ने डेविट की मूर्ती बनाई थी उसकी हाइट क्या थी ठीक है नेक्स क्वेशन देखते है 19 लेरंजो गिवर्ती कहा के कलाकार थे नेक्स क्वेशन देखते है अंजेलो का जन्म सन 1445 में फ्लोरेंस में हुआ था फ्लोरेंस इसका राइट आंसर ए हो जाएगा फ्लोरेंस में हुआ था Michael Angelo जो थे उनका date of birth में 6th March है और 1475 और उनकी death होई थी 18th February 1565 में ये एक Italian sculpture थे, painter थे, architecture थे और एक poet भी रहे है ये high renanza के artist रहे है, Florence में इनका जन्म हुआ था, ठीक है Michael Angelo का ये portrait है, Michael Angelo का आप देख सकते हैं, यहाँ पे उनका detail दिया हुआ है आप अगर एक बार Wikipedia देख लेंगे तो भी आपको help में जाएगी, ठीक है Thank you for watching my video and keep watching, keep learning, next mock test में जल्दी लेके आऊँगी कल मेरी mock test number 4 आ जाएगी, Thank you Like, Share and Subscribe ज़रूर करिएगा Like, Share and Subscribe